Hello everyone, welcome to Krishna Coaching Centre class 11 sociology book 2 understanding society. और इसमें हम चैप्टर 4 देख रहे हैं। पार्ट 1 हम कवर कर चुके हैं, दिस इज पार्ट 2। इसमें पार्ट 2 में हम यहाँ पर बात करेंगे इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की, कि किस तरीके से यूरोप में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आता है, सोसाइटी में बहुत ज़्यादा चेंज आएगा। सो इसे थोड़ा सा समझते हैं। एंड ये बोल रहे हैं कि जो फाउंडेशन है मॉडर्न इंडस्ट्री की वो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन में आती है, जो बिगिन होता है कहाँ पे, ब्रिटेन में, in the early eighteen and nineteen century. इसके दो मेजर एस्पेक्ट थे। फर्स्ट ये था कि सिस्टमेटिक एप्लीकेशन हो रही थी साइंस एंड टेक की टू इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, कि ढंग से साइंस टेक का यूज़ किया जा रहा था इंडस्ट्रीज़ के लिए। इससे पहले साइंस टेक का यूज़ इंडस्ट्रीज़ के लिए नहीं किया जाता था। उसके अलावा जो साइंस टेक का कैसे हम यूज़ कर रहे थे, नई नई मशीनें बन, नई नई मशीनें बन रही थी, नई नई सोर्स ऑफ पावर ढूंढी जा रही थी। और सेकेंडली जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन था ना, it also evolve new ways of organising labour and market in large scale than the past. अब इतनी सारी चीज़ें हो रही थी, सब कुछ हो रहा था, तो उस केस में इंडस्ट्रीज बड़ी बड़ी बनने लग गई, और जब इंडस्ट्रीज बहुत बड़ी बड़ी बनेंगी तो वहाँ पे लेबर की डिमांड भी बढ़ने लग गई। सो न्यू मशीन्स आ गई, जैसे कि spinning jelly, sorry spinning jenny, जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा ही एकदम से ग्रो करा दिया। स्पिनिंग जेनी से बहुत जल्दी से कपड़े बनने शुरू हो गए। और नए मेथड ऑफ ऑब्टेनिंग पावर आ गए, जैसे स्टीम इंजन। स्टीम इंजन से अब एनर्जी बन सकती थी, which facilitated the production system. Facilitate मतलब आसान कर देना किसी भी चीज़ को, and it give rise to factory system, mass manufacture of good होने लगा। और ये जो गुड्स थे, this was now produced on gigantic scale. ये सारे के सारे गुड्स जो थे वो बहुत ही बड़े स्केल पे जो थे, जिजांटिक स्केल मतलब बहुत ही बिग स्केल पे प्रोड्यूस होना शुरू हो गए थे। अब जो रॉ मटेरियल था जो कि यूज़ किया जा रहा था इन देयर प्रोडक्शन, वो भी ऑब्टेन किया जा रहा था from all over the world. और मॉडर्न लार्ज स्केल इंडस्ट्री ये बन गई एक world wide phenomena. So revolution का मतलब क्या होता है, कोई भी चीज़ में जब कोई सडन चेंज आ जाता है, तो हमने क्या महसूस किया कि इसमें भी जो था बहुत ही सडन चेंज आया था। जो सब चीज़ों में आप ऑब्जर्व करेंगे इंडस्ट्रीज़ की वजह से, तो देयर वो सडन चेंज, तो that's why we call it revolution. अब ये जो चेंजेस थे इन द प्रोडक्शन सिस्टम, जिसकी वजह से मेजर चेंजेस होने शुरू हो जाते हैं सोशल लाइफ में, बहुत ही बड़े बड़े चेंजेस। जो फैक्ट्री सेटअप करी गई थी अर्बन एरियाज़ में, उसमें बहुत सारे वर्कर्स लाए गए, और जिसकी वजह से रूरल एरियाज अपरूट हो गया। और ऑलमोस्ट आप ये समझो बहुत सारे जो लोग थे वो कहाँ आके बस गए, शहरों में आके बस गए।
अब फैक्ट्री में आप ये देखिए, जहाँ पे मुझे मान लो दस जने की ज़रूरत है मुझे फैक्ट्री में, मेरे पास बीस लोग आके खड़े हैं, तो ऑब्वियस सी बात है इससे क्या होगा, इससे प्राइस रिड्यूस हो जाएगा एक तरीके से आप कह सकते हो कि अब मैं क्या करूँगी, अब मैं कम पैसे दूँगी, ठीक। तो उससे क्या हुआ, अब चीप लेबर मिलनी शुरू हो गई, चाहे वो मेन हो, वुमेन हो एंड इवन चिल्ड्रन। तो जो बच्चे थे वो भी वहाँ पे वर्क करना शुरू कर दिए थे, मतलब इवन चिल्ड्रन, आप ये समझिए चिल्ड्रन भी जो थे वो वहाँ पे काम कर रहे थे। सो, अब इससे क्या हुआ, इससे बहुत सारी बातें सामने आई। एक तो एक्सप्लॉयटेशन वगैरह बढ़ना शुरू हो गया, ऑल्दो ये Sociology का बहुत मेजर पार्ट इस चैप्टर में नहीं है, लेकिन फिर भी आप ये समझिए कि बच्चों के साथ क्या होने लग गया, एक्सप्लॉयटेशन होना शुरू हो गया। अब बच्चों को बहुत ज़्यादा इसमें धकेला जा रहा था, क्योंकि जो गरीब परिवार थे वो क्या थे कि एक तरीके से आप कह सकते हो कि वो वो थोड़े बहुत भी अगर पैसे मिलते थे तो वो उस चीज़ के लिए वर्क करने को तैयार हो सकते थे। सो, जो सिटीज़ एंड टाउन्स थे they become dominant form of human settlement. जो सिटीज़ टाउन्स में बहुत सारे एकदम से ह्यूमन आके रहने लग गए, बहुत ही लार्ज अनईक्वल पॉपुलेशन एक छोटी मोटी जगहों पे रहने लग गई। मतलब कई सारे तो ऐसी चीज़ें थी कि आप ये देखिए कि एक एक रूम में आप ये समझिए तीन तीन चार चार परिवार तक रहते थे। सो, वो एरियाज जो थे बहुत ही डेंसली पॉपुलेटेड हो गए। जो रिच एंड पावरफुल थे वो सिटीज़ में रहने लग गए, but so did the working class जो स्लम्स में रहते थे जिसमें पॉवर्टी वगैरह थी, उसके फिर वहीं से आके वो बेचारे लोग यहाँ पे आके शिफ्ट हो जाते हैं। एंड यहाँ पे आप ये देखिए इससे क्या प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई, हेल्थ की, सैनिटेशन, सफाई वगैरह की, क्राइम कंट्रोल की, जनरल डेवलपमेंट। सो उन सबको समझने के लिए किसी नए काइंड ऑफ नॉलेज की ज़रूरत थी। जो सोशल साइंसेस थे एंड पर्टिकुलरली जो Sociology थी, यहाँ से एमर्ज होना शुरू हो जाती है थोड़ी बहुत, मतलब partly it started from here. अब जब आउटसेट होता है किसका, हमारे Sociology का जब आउटसेट होता है, यानी कि कोई चीज़ शुरुआत होती है यहाँ पे, so it was concerned with the scientific analysis of development in industrial so, uh, so, society, and this has prompted observer to argue that sociology was the science of new industrial society. So अब उन्होंने क्या करा, उन्होंने मेजर साइंटिफिक जो इफेक्ट थे सोसाइटी पे उसको पढ़ना शुरू करा, और इनकी इन्हीं बातों की वजह से उन्हें क्या कहने लग गए थे Sociology को कि this is new industrial society, science of new industrial society. अब एम्पायरिकली इन्फॉर्म्ड जो साइंटिफिक डिस्कशन थे about trend and social behaviour, ये तभी पॉसिबल हो सकते थे जब हम लाइक मॉडर्न इंडस्ट्रियल सोसाइटी हो, तो ऑब्वियसली बात है वो हो रहा था। तो scientific information generated by the state to monitor and maintain the health of its social body become the basis of reflection on society. अब सोशलॉजिकल थ्योरीज थी, वो रिजल्ट हुई फिर सेल्फ रिफ्लेक्शन के ऊपर।
सो, इस तरीके से ये सब चीज़ें शुरू होती हैं। सो, अब यहाँ पे जो सबसे पहला इंसान जो इन सब चीज़ों की स्टडी करने के शुरुआत करेंगे वो हैं mister Karl Marx. So Karl Marx को एक अलग ही वीडियो में कवर करेंगे हम। बहुत इनको बहुत हमें ध्यान से पढ़ना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जामिनेशन के लिए। और अगर इनफैक्ट आपको Sociology की थीम समझनी है ना, Sociology को समझना है, then Karl Marx become the most important part of our syllabus. So अब सबसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में कार्ल मार्क्स के साथ। So thank you so much, I will meet you all in my next video. Thank you.